हेलो दोस्तों, S.k electronics work में आपका स्वागत है। दोस्तों कैसे हैं आप सभी? आशा करते हैं आप बहुत अच्छे होंगे। दोस्तों अच्छे रहोगे। दोस्तों अस्सी वाट का टेली साउंड का एम्पलीफायर है रिपेयर होने के लिए। अब कंपनी भी उसको छोड़ दीजिए। ये दोस्तों जो यूज़ होते हैं हमारे माइक के लिए, जैसे कि कोई फंक्शन करना हो छोटा मोटा, जिसमें कि जैसे जागरण वगैरह में होते हैं या मंदिरों में होते हैं, उसमें यूज़ होता है। इसमें क्या है समस्या, इसमें लेकर आया कस्टमर कि भैया जैसे प्लग लगा रहे हैं इसके अंदर से धुआं आ रहा है, बस प्लग लगाते धुआं आ रहा है, इसमें ना इसमें कोई आवाज़ आ रही, ना इसमें कोई लाइट इंडिकेटर वगैरह आ रहा, फ्यूज़ भी सही है। और यहाँ से पीछे देख लीजिए पांच ट्रांजिस्टर लगे हुए हैं टोटल। इसमें ट्रांजिस्टर वही हैं तीस पचपन वाले, टोटल अस्सी वाट लिखा गया है, अस्सी वाट ही है वैसे ये। तो दोस्तों देखिए वैसे इसमें लिखा हुआ है कॉमन फोर ओम, एट ओम, सोलह ओम, जैसे मैंने बताया था ट्रांसफार्मर लगता है आउटपुट में, तो वो इसमें लगाया गया है, वो भी दिखाएंगे कैसे लग रहा है। दोस्तों इसे टेस्ट करेंगे, इसमें प्लग लगाते धुआं क्यों आ रहा है, किस रीज़न से आया, किस वजह से आ रहा है, क्या समस्या हो सकती है इसमें जो इस वजह से धुआं आ रहा है। देखिए जैसे ही मैं उसे सीरीज में लगाया, मैं इसे ऑन करता हूँ। देखिए जैसे मैंने ऑन किया, इसमें सीरीज का बल्ब बल गया। और देखिए दोस्तों इसके अंदर कोई भी इंडिकेशन शो नहीं हो रहा हमारा लाइट वगैरह का। देखिए मैं इसको ऑन ऑफ कर रहा हूँ, जैसे ही मैं ऑन करता हूँ तो सीरीज का बल्ब ग्लो होने लगता है। तो दोस्तों देखिए ये समस्या आपके सामने दिखा दिया, डिस्प्ले कोई भी शो नहीं हो रही है इसका प्लग लगाते ही। अब तो हम सीरीज में लगाएं, जैसे ही डायरेक्ट लगाएं धुआं आने लगेगा। वो किस वजह से आ रहा आप देखेंगे। ओपन करते हैं इसको जल्दी से, कैमरे को सेट करते हैं, पूरा ट्यूटोरियल देंगे दोस्तों, पूरा कंप्लीट रिपेयर करेंगे। दस मिनट, पाँच मिनट, बीस मिनट, जितनी भी समय लगता है दोस्तों। अगर आप वाकई में सीखना चाहते हो तो दोस्तों सीख के जाइए, वरना बैक करके जा सकते हो, कोई दिक्कत नहीं है। क्योंकि कुछ अच्छा नया सीखने को मिलता है आपका फ्री में, उससे कुछ नहीं जाता आपका, आपका ज्ञान बढ़ेगा, आपको भी अच्छा लगेगा। बिल्कुल फ्री को फ्री ऑफ कॉस्ट है, यहाँ पे कोई भी आपसे चार्ज नहीं लिया जाता। बस रिक्वेस्ट ये रहती है कि प्लीज़ लाइक ज़रूर कर दिया करो, क्योंकि हम आपके लिए मेहनत करके वीडियो बनाते हैं। अब जल्दी से इसके सभी पेज खोल लेते हैं हम दोस्तों। हमारे अंदर यही खास बात है, जो भी होगा आपके सामने करेंगे, पेज भी आपके सामने खोलेंगे, हमें नहीं पता होता क्या है इसमें। तो दोस्तों पहले हमें फिजिकली चीज़ें चेक करनी है। फिजिकली का मतलब कोई तार तो शॉर्ट नहीं है, कोई तार तो ओपन नहीं हो रहा है, या कोई चीज़ फुकी हुई तो नहीं दिख रही। तो यहाँ पे सबसे सारी चीज़ों को देखते जाएंगे, तीनों ट्रांसफार्मर को देखेंगे। वैसे हम जो मेन ट्रांसफार्मर है वो थोड़ा पिंगला पिंगला हुआ सा लग रहा है, पर यहाँ पे जो देखिए यहाँ पे इसका ऑडियो सेक्शन है और ड्राइवर सेक्शन, और यहाँ पे आउटपुट का ट्रांसफार्मर देख सकते हो। आउटपुट में सीधी वोल्टेज यहाँ से जाती है इसकी, और यहाँ पे ट्रांजिस्टर लगे हुए हैं। और ये देखिए ये मेन ट्रांसफार्मर जो है दोस्तों, जो बारह जीरो बारह का है, चौदह जीरो चौदह में चलता है। ये देखिए दोस्तों पिघल रहा है, ये ये फूका नहीं है, सिर्फ पिघल रहा है, देख सकते हो। इसकी प्लास्टिक जो है ओवर हीट होकर पिघल रही है, लेकिन फूका नहीं है। देखिए वाइंडिंग देखिए इसके अंदर की बिल्कुल क्लियर है, ये फूका नहीं है, सिर्फ पिघल चुका है, मतलब जैसे ओवर हीट होकर पिघल जाता है। तो दोस्तों फूका तो ही नहीं है ट्रांसफार्मर। देखेंगे अब इसे इसका फूकने का रीज़न क्या रहा होगा। फूकने का रीज़न दोस्तों क्या हो सकता है, या तो कोई डायोड शॉर्ट हो, या सप्लाई सेक्शन में शॉर्टिंग हो, या हमारा जो ट्रांजिस्टर लगे उनमें कोई शॉर्टिंग हो सकती है। तो दोस्तों सबसे पहले हमें टेस्टिंग करनी होगी। हमने कैमरे को सेट किया, हम क्या करेंगे, जो शॉर्टिंग दिखा रहा है सबसे पहले हमें क्या करना होगा, सप्लाई के कनेक्शन काटने होंगे कि आगे शॉर्टिंग तो नहीं है। देखिए सबसे पहले हम क्या करेंगे, मेन लाइन में लगा दिया, मेन लाइन में लग गया। अब हम क्या करेंगे, प्राइमरी में तो दोस्तों मेन लीड लग जाती है, लग रही है। सेकेंडरी सेक्शन में तीन तार लगे हुए हैं, देखिए ये हटा दिया पहला, ये हटा, देखिए दूसरा हटाते ही दोस्तों वोल्टेज वहाँ पे ड्रॉप होने बंद हो गए। मतलब देखिए दूसरा तार जैसे बीच वाला लगा रहे हैं तुरंत सीरीज का बल्ब ग्लो हो रहा है, यानी कि इसका मतलब ट्रांसफार्मर हमारा फूका नहीं है, ट्रांसफार्मर बच गया है। तो हमने दोस्तों यहाँ पे दोनों तीनों तार हटा देते हैं, यानी कि जो हमारे एम्पलीफायर के अंदर सप्लाई जा रही है ट्रांसफार्मर के थ्रू तीन तार से, उनकी हमने तीनों की सप्लाई काट दी। अब हम ट्रांसफार्मर की वोल्टेज को टेस्ट करेंगे कि वोल्टेज तो क्लियर है या नहीं है। तो मल्टीमीटर को लेंगे, एसी वोल्टेज पे सेट करेंगे 200 पे, ठीक है। अब यहाँ पे क्या करना है, तीनों पोल लूप जो निकले हैं तीनों पे आपको वोल्टेज चेक करनी है। तो देखिए सबसे पहले साइड साइड की चौदह दूनी अट्ठाईस, वही देखिए बीच में चौदह, मतलब बीच वाला जीरो है, साइड साइड के चौदह चौदह हैं। तो दोस्तों वोल्टेज तो हमारी बिल्कुल क्लियर आ रही है, ट्रांसफार्मर में शॉर्टिंग नहीं है, ट्रांसफार्मर क्लियर है। तो धुआं इस वजह से ही इसमें आ रहा होगा कि इसमें आगे शॉर्टिंग है कहीं ना कहीं। तो अब दोस्तों सबसे पहले ट्रांसफार्मर की लाइन कहाँ पे जाती है, देखिए अब मैं ऑन ऑफ कर रहा हूँ, देखिए कुछ नहीं हो रहा, ठीक है, अब सही दिखा रहा है पर लेकिन डिस्प्ले अभी नहीं आई क्योंकि सप्लाई आगे नहीं जा रही है। अब सप्लाई में कहीं ना कहीं शॉर्टिंग है। अब सप्लाई में सबसे पहले कहाँ टेस्ट करते हैं, ट्रांसफार्मर के बाद हमारा रेक्टिफायर यानी कि जो डायोड लगे हैं ये, उसके बाद मेन कैपेसिटर। देखिए यहाँ पे हम ये तारों को वापसी में लगा देंगे या इन्हें अभी वापसी ऐसे खुला छोड़ सकते हैं, या तारों को इन्हें लगा देंगे सप्लाई के। अब हमें करना क्या है, देखिए यहाँ पे जितने भी डायोड लगे हैं वे टेस्ट करने हैं आपको, मतलब पूरे टेस्ट करने हैं, कोई शॉर्टिंग तो नहीं है। देखिए जैसे मैं तार लगा रहा हूँ ये देख सकते हो तुरंत, ये देखिए, ठीक है जी, हमने तीनों तार लगाए, तुरंत ही यहाँ पे शॉर्टिंग आ रही है। अब शॉर्टिंग के समय जब वोल्टेज चेक करेंगे हम, देखिए 9.5 के आसपास वोल्टेज आ रही है, बीच वाले पे देखिए तीन साढ़े तीन, मतलब हाफ से भी हाफ वोल्टेज बन जा रहे हैं जैसे हम वायर सप्लाई के कनेक्शन दे रहे हैं, ठीक है जी। आपने देख लिया, इसका मतलब साफ साफ जाहिर होता है जैसे हम सप्लाई के तारों को हटाते हैं तो वोल्टेज पूरा आ जाते हैं, लेकिन सप्लाई के तार लगाते ही इसमें वोल्टेज ड्रॉप हो जा रहे हैं। तो इसका मतलब सप्लाई सेक्शन में या अपना कहीं ना कहीं कोई से सेक्शन में शॉर्टिंग है। तो सबसे पहले स्टार्ट कहाँ से होते हैं, सप्लाई से। सप्लाई से हमने यहाँ पे मेन लाइन ऑफ कर दी, मल्टीमीटर कंटिन्यूटी मोड पे लगाया, तो यहाँ पे छः डायोड लगे हैं, तो छः के छः को टेस्ट करेंगे। पहला किया, दूसरा, तीसरा, चौथा, पांचवा, छठा, ये सब ओके हैं, किसी पे भी कोई रीडिंग नहीं है। उल्टी तरफ से रीडिंग आएगी रिवर्स में, फॉरवर्ड में कोई रीडिंग नहीं है, रिवर्स में आए, देखिए रिवर्स में सेम सेम सी मिलेगी, तीन सौ साढ़े तीन सौ प्लस ही मिलेगी सभी में। ये देखिए सभी में मिल रही है, ठीक है, देख सकते हो रिवर्स में है, ठीक है दोस्तों, देख सकते हो आप बिल्कुल, ये देखिए सभी डायोड पे जो रीडिंग है, कंटिन्यूटी है, वो बिल्कुल सही आ रही है। इसका मतलब हमारे डायोड का कोई भी फॉल्ट नहीं है, तो डायोड हमारे क्लियर है। उसके बाद क्या आता है दोस्तों, हमारे जो है ट्रांजिस्टर वो देखेंगे। तो इस डायोड की वजह से तो दोस्तों ट्रांसफार्मर हमारा ओवरहीट नहीं हुआ। तो दोस्तों कैपेसिटर तो हमारे सब ठीक हैं, वो तो फुल दिखने में दिख रहे हैं, और हमारा डायोड भी ठीक है क्योंकि दिखने में साफ बिल्कुल जाहिर हो रहा है कि सब कुछ क्लियर है। अब दोस्तों हमें क्या करना है, अब ये जो पीछे ट्रांजिस्टर लगे हुए हैं चार, एक तो सप्लाई का लगा सबसे लास्ट में, उसे छोड़ दीजिए, कंटिन्यूटी मोड पे लगाइए। पहले यहाँ पे पहले ही ट्रांजिस्टर को चेक करते हैं, तो यहाँ पे शॉर्टिंग भी दिखा सकता है। पहले आपको step by step one by one check करने होंगे, वायर हटा हटा के, क्योंकि शॉर्टिंग इसलिए दिखाएगा इसके जो दोस्तों पैरेलल में ट्रांसफार्मर लगा होता है आउटपुट वाला, तो हमें यहाँ पे वायर को डिस्कनेक्ट करना होगा। वायर को डिस्कनेक्ट करने के बाद तीस पचपन का जो आपका दोस्तों ट्रांजिस्टर होता है उसकी base to collector base to emitter reading check करनी होती है। देखिए base to collector base to emitter reading check करें। नीचे वाला बेस है जिस पे रेड रखा है, ऊपर ले वाले दोस्तों कलेक्टर एमीटर है। देखिए कोई भी शॉर्टिंग नहीं है, देखिए ठीक है। इसके वायर वापसी में ऐसी लगा लेंगे। सबसे पहला ट्रांजिस्टर हमने चेक कर लिया। ट्रांजिस्टर चेक करने की पूरी विधि दोस्तों हमने समझा रखी, पर भी आप फिर भी देख लीजिए। तीन, जैसे सपोज किया, चलो बहुत सिंपल तरीके बताऊँ, तीन पिन है, तीनों में से आपस में किसी में भी शॉर्टिंग नहीं होनी चाहिए, और तीनों में से ऐसा भी ना हो कि किसी में आपस में रीडिंग ना आए। मतलब इसमें एक ऐसा होता है बेस कलेक्टर एमीटर, तो base to collector base to emitter ऐसे चेक करना होता है। अब बेस पे कौन सा होता है, जैसे एन पी एन है तो पॉजिटिव एक है उसमें, तो जो बेस होगा वो पॉजिटिव होगा, बाकी दो एन होंगे, तो उस पर रेड रखेंगे पी पे और बाकी एन एन पे निगेटिव निगेटिव, इस तरह से चेक होता है। ये देखिए ये भी ठीक है, ये भी दोनों पे रीडिंग सही आ रही है, base to collector base to emitter भी रीडिंग आ रही है, कोई शॉर्टिंग नहीं है। ठीक है जी। बेस इसके नीचे वाली पिन है सबसे नीचे जो है, बेस पे हमने रेड रखी क्योंकि इसमें चारों पांचों ट्रांजिस्टर एन पी एन लगे हैं, तो पी वाली पिन जो है यानी कि बेस वाली उस पर पॉजिटिव और बाकी पे निगेटिव निगेटिव घुमाएंगे तो उस पर हमें रीडिंग मिलेगी। तो दूसरे नंबर का दोस्तों ट्रांजिस्टर हमारा ठीक है, पहला भी ठीक है। अब तो तीसरे नंबर पे और जाके देखते हैं, तो तीसरे नंबर के भी तार हटाएंगे हम यहाँ पे और इसको टेस्ट करेंगे। देखिए दोस्तों इसी तरह से हम पूरी लर्निंग सिखाते हैं, पूरा डाटा मतलब पूरी अच्छे तरीके से समझाते हैं जो बंदे नए हैं। अगर वे हमारे बंदे दोस्तों चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ दोस्तों चैनल सब्सक्राइब जरूर करो, साथ में बेल आइकन भी प्रेस करो जिससे कि आपको हर एक वीडियो मिलती रहे। देखिए दोस्तों base to collector base to emitter check करते हैं फिर से। बेस टू, देखिए बेस टू एमीटर कोई नहीं, बेस टू कलेक्टर शॉर्ट है। देखिए ये देखिए, एक पे शॉर्टिंग आ रही है, इस पे नहीं है, इस पे शॉर्टिंग है। तो ये वाला ट्रांजिस्टर हमारा शॉर्ट है, ये शॉर्ट हो चुका है। इस ट्रांजिस्टर को बाहर निकालेंगे, जल्दी से इसकी सोल्डिंग हटा लेते हैं। ये ट्रांजिस्टर शॉर्ट हो चुका है, ठीक है दोस्तों, ये हमारा ट्रांजिस्टर क्लियरली शॉर्ट है। अब दोस्तों सैंतीस तिहत्तर भी आता है, तीस पचपन भी आता है, बावन सौ भी आता है और काफ़ी सारे ट्रांजिस्टर है, वो इसमें लगा सकते हो। लेकिन दोस्तों जो निकले वही लगा दो तो अच्छा है। तो इसमें बैल भी हो सकते हैं, एम एल के भी हो सकते हैं, डी डी के भी हो सकते हैं, आर एफ टी के भी हो सकते हैं। आर एफ टी तो दोस्तों नहीं हो सकते, क्या वो बिल्कुल ख़त्म थक क्वालिटी के हैं। देखिए थक क्वालिटी नहीं बताऊंगा, देखिए अपनी जगह सब ठीक है, वो डिपेंड करता है कि किस सेक्शन में हम लगा रहे हैं। तो दोस्तों ये ट्रांजिस्टर हमने निकाल लिया, इस पर हीट कंपाउंडर भी अच्छे से लगा हुआ है, सही बात है। तो जल्दी से हमने वीडियो को फास्ट फॉरवर्ड इसलिए किया, वहाँ पे वो खोलना बांधना तो देखिए हर कोई कर लेता है, टेस्टिंग मेन चीज़ कैसे कैसे करनी है वो चीज़ हम बता ही रहे हैं आपको। ये देखिए दोस्तों ये ट्रांजिस्टर हमने निकाल लिया है, अब दोबारा से इसके निकालने के बाद भी टेस्ट करते हैं। ये देखिए, ये देखिए दोस्तों शॉर्टिंग आ रही है, ठीक है, ये शॉर्टिंग नहीं आनी चाहिए थी। ये ट्रांजिस्टर हमें चेंज करना होगा, रिप्लेस करना होगा। देखिए इसके दिखा देता हूँ, टू एन तीस पचपन है नंबर, तो हम यही ट्रांजिस्टर लेंगे, हमारे पास है, देखिए यही ट्रांजिस्टर है। तो इसकी अब आपको रीडिंग चेक करा देते हैं, base to collector, base to emitter. देखिए बेस टू कलेक्टर भी चेक कर लेंगे, ये बेस वाली पिन नहीं चल रही और ये एमीटर कलेक्टर, ये देखिए ठीक है, यहाँ पे कोई शॉर्टिंग नहीं है, ये नया ट्रांजिस्टर है, इस पर हल्का सा हीट कंपाउंडर लगाएंगे और इसको वापसी में लगा देंगे ऐसे ही, मतलब जो हमने नया पुराना निकाला था नया लगा देंगे हम, ये बिल्कुल नया है। तो इसका जो माइका पेपर था साथ में वो भी ज़रूर लगाना है, बिना माइका पेपर के लगाओगे तो शॉर्ट सर्किट हो जाएगा। माइका पेपर आपको ज़रूर ज़रूर लगाना है, ठीक है दोस्तों। अब यहाँ पे हम इसमें माइका पेपर लगाया और इसको लगाया, और जब पेच कसेंगे उसके ऊपर एक प्लास्टिक की कैप्स होती हैं, वे इसको सेटिंग करने थी, मतलब इंसुलेशन का काम करती हैं एक तरह से, जिससे कि हमारा ये शॉर्ट सर्किट ना हो। तो पेचों पे लगा के जल्दी से फास्ट फॉरवर्ड करते हैं, ये कसना कुसाना तो जानते हैं सब। तो इसके बाद में अगले दो ट्रांजिस्टर की टेस्टिंग है। तो यह तीसरा ट्रांजिस्टर में हमें फॉल्ट निकला, शॉर्ट था। इसमें क्या होता है दोस्तों, डायरेक्ट लाइन गई होती है, डायरेक्ट इसमें कोई फ्यूज़ सिस्टम नहीं होता, मतलब ऐसे फ्यूज़ नहीं होता कि ट्रांजिस्टर के लिए फ्यूज़ सेपरेट अलग हो, वो डीसी के लिए फ्यूज़ होता है और 12 वोल्ट के लिए जैसे, तो उसके लिए तो कहाँ फूकेगा दोस्तों। तो हमारा अब ये ट्रांजिस्टर शॉर्ट है, ये सीधा लाइन में जाते ही, और जब ट्रांजिस्टर शॉर्ट होगा तो दोस्तों वोल्टेज ड्रॉप होएंगी, और वोल्टेज ड्रॉप होएंगी तो दोस्तों सीधी सी बात है ट्रांसफार्मर पे लोड पड़ेगा, और ट्रांसफार्मर पे ज़्यादा ओवरलोड होने की वजह से इसकी हीटिंग होएगी, क्योंकि वोल्टेज ड्रॉप कर रखी है उसने, एक तरह से शॉर्ट कर रखी है, और वो दोस्तों धुआं तो निकलेगा ही, काफ़ी देर चलाएंगे तो। तो ये इस वजह से दोस्तों धुआं आ रहा था हमारा ट्रांसफार्मर। रीज़न समझिए आप दोस्तों।
इस ट्रांजिस्टर की हम सोल्डिंग कर लेते हैं जल्दी से। जो उनसे तार जहाँ थे वो वहीं पे लगा के आपको बिल्कुल सही तरीके से लगाना है। बेस पे बेस, कलेक्टर पे कलेक्टर, एमीटर पे एमीटर। अगर आपको कोई दिक्कत होती है ना कभी वायरिंग में, पहले इनकी फ़ोटो खींच लिया करो तो उसमें बहुत बढ़िया रहता है। हमें तो दोस्तों देखिए पता है, हमने वीडियो बना रखी है, नहीं पता किसी को तो सबसे पहले फ़ोटो खींचना चाहिए, उसके बाद सामान को रिप्लेस करना चाहिए। अगर कोई दिक्कत होती है तो फोटो में देख लिया करो, बहुत आसान होता है, ठीक है। ये ट्रिप्स आपको कोई नहीं बताएगा दोस्तों, ट्रिक्स बहुत ही है, टिप्स बहुत काम की हैं। तो दोस्तों हम यहाँ पे सोल्डिंग कर लेते हैं इसकी। तीसरे नंबर ट्रांजिस्टर की यहाँ पे हमने सोल्डिंग कर दी है, इसके जो कलेक्टर उसकी सोल्डिंग कर लेते हैं। तो यहाँ पे सोल्डिंग हो चुकी है इसकी, ठीक है जी। तीसरे नंबर का ओके कर दिया ट्रांजिस्टर। अब आ जाती है चौथे नंबर की और पाँचवें नंबर की। तो चौथे नंबर को भी टेस्ट करेंगे वायर हटा के। वैसे तो देखिए वायर लगे पे चेक कर रहा हूँ, उसमें तो शायद हो सकती है। तो यहाँ पे हम इसकी वायर हटा के चेक करेंगे। जो नीले कलर का लगा है वो बेस है, ग्रीन कलर का जो ऊपर की तरफ लग रहा है वो एमीटर, फिर जो रेड है वो कलेक्टर है इसमें, ठीक है दोस्तों। अब देखिए दिखाता हूँ आपको। तो यहाँ पे हम इसके कनेक्शन कर लें। जो इसकी बॉडी होती है ना दोस्तों वो कलेक्टर होती है, ये चीज़ याद रखो। जो तीस पचपन का ट्रांजिस्टर होता है या सैंतीस तिहत्तर होता है वो कलेक्टर होती है। और बेस जैसे ऊपर की तरफ छोटा एरिया है तो सीधे हाथ की तरफ वाला एमीटर होगा और लेफ्ट जो होता है हमारा दोस्तों वो हमारा बेस होता है। तो दोस्तों देखिए बेस टू एमीटर तो नहीं आ रही, देखिए ना बेस टू एमीटर आई ना एमीटर टू कलेक्टर आ रही। देखिए मैं आपको दिखाता हूँ, बेस टू कलेक्टर तो आ रही है, देखिए बेस टू एमीटर रीडिंग नहीं आ रही है, बेस टू कलेक्टर तो आ रही है, समझ लो फिर से, बेस टू एमीटर नहीं आ रही। इसका मतलब क्या है, ये ओपन हो चुका है। ये देखिए, ये देखिए बेस वाले पे मैंने रेड लगाई और यहाँ पे जो है ये दोस्तों एमीटर वाले पे लगाया, कुछ भी नहीं आ रहा है। अगले देखते हैं, अगला तो हमारा ठीक है, देखिए अगला ठीक है हमारा, ये देखिए। तो दोस्तों ये हमारा ट्रांजिस्टर ओपन है, बेस टू एमीटर कोई भी रीडिंग नहीं है, बेस टू कलेक्टर रीडिंग है। तो दोस्तों बेस टू कलेक्टर और बेस टू एमीटर रीडिंग दोनों आनी चाहिए जब भी हमारा ट्रांजिस्टर ओके है। तो इसके साथ एक पीएफ भी लगा रखा है, वो फिल्ट्रेशन के लिए लगा रखा है, इसको हटा के वापस ऐसे ही लगाना है हमें। तो बेस टू कलेक्टर एक यहाँ पे कैपेसिटर भी लगा रखा है जो कि नॉन पोलराइड है। अब टेस्ट करते हैं फिर से, देखिए बेस टू एमीटर, देखिए कोई रीडिंग नहीं है, बेस टू कलेक्टर रीडिंग है, ये देखिए। तो दोस्तों इस ट्रांजिस्टर हमें इससे साफ जाहिर होता है कि ये ओपन है। जल्दी से इसे खोल लेते हैं फिर आपको दिखाते हैं। दोस्तों इसी तरह से स्टेप बाय स्टेप टेस्ट करते जाओ कंपोनेंट को और समझने की कोशिश करो कि कहाँ फॉल्ट हो सकता है। भाई हमने सप्लाई टेस्ट की, उसमें फॉल्ट नहीं था, कैपेसिटर ऐसे शॉर्ट नहीं होते हैं, वो फॉल्ट क्लियर है। हमने सीधे ट्रांजिस्टर पाए क्योंकि इसमें आगे शॉर्ट होने की कोई ऐसी चीज़ नहीं है।
तो हमने ट्रांजिस्टर चेक किए, सारे ट्रांजिस्टर टू एन तीस पचपन लगे हुए हैं। तो टू एन तीस पचपन सारे ही हमें टेस्ट करने हैं वन बाय वन। तो हमने देखा कि यहाँ पे दो ट्रांजिस्टर ठीक थे, जो आगे के दो थे उसमें एक तीसरा हमारा शॉर्ट था फुल, एक यहाँ पे ट्रांजिस्टर ओपन है, ये हमने नया लगा देते हैं इन दोनों को और फिर उसके बाद टेस्ट करते हैं। तो दोस्तों इस तरह से स्टेप बाय स्टेप फॉल्ट को क्लियर करना चाहिए। तो इस पर भी दोस्तों हीट कंपाउंडर हल्का सा लगा के और यहाँ पे माइका पेपर लगा के इसको कस लेते हैं और फिर आपको दिखाते हैं पूरा ट्यूटोरियल। देखते रहो दोस्तों अगर आपको वाकई में इस काम को सीखना चाहते हो, क्योंकि दोस्तों छोटी छोटी पूरी वीडियो में छोटी छोटी टिप्स ऐसी देते हैं जो कि आपके काम आने वाली है, बहुत ही महत्वपूर्ण होती है जो अगर आप इस चीज़ का काम करते हो, क्योंकि दोस्तों स्टेप बाय स्टेप समझोगे उसी हिसाब से दोस्तों करोगे तो आपको दिक्कत ही नहीं आएगी आगे तक। और दोस्तों जब तक समझोगे नहीं और उसे सीधा करने लग जाओ ऐसे काम नहीं होता है। तो इसकी दोस्तों वायरिंग हम दोबारा से कर लेते हैं कनेक्शन, और यहाँ पे बेस पे बेस, बेस कलेक्टर पे कलेक्टर, एमीटर पे एमीटर वायर लगा लेते हैं, ठीक है। और फिर टेस्ट करेंगे वोल्टेज वगैरह फिर ड्रॉप हो रहे हैं या इतने नहीं हो रहे हैं। तो कनेक्शन तो ये हो गए। तो अब हमें क्या करना होगा देख लेना होगा। अब इसमें जो अब टेस्ट करने पे जो बीप आ रहा है, मतलब शॉर्टिंग आ रही है, वो इसलिए आ रहा है इसके साथ में ट्रांसफार्मर जो लगा हुआ है। तो दोस्तों हमारे चारों ट्रांजिस्टर वेरीफाई हो गए, कंप्लीट है, चारों ट्रांजिस्टर बिल्कुल हमारे अब ओके हैं। हमने वन बाय वन टेस्ट किया। अब जो सप्लाई के तार हैं वापसी में लगा लेते हैं और एम्पलीफायर को ऑन करके देखेंगे अब वोल्टेज जो है ड्रॉप हो रहे हैं या नहीं हो रहे हैं। तो यहाँ पे हमने तीनों तारों को लगा देना है। बीच में जो है ट्रांसफार्मर के ग्राउंड लगा हुआ है जो कि बॉडी से भी अटैच है। ये ब्लैक कलर का तार खिंच गया दोस्तों, बॉडी में से हट गया। मैं इसको अभी वापसी लगाऊंगा। और ये जो कैपेसिटर था हम इसको भी वापसी लगा देंगे, नॉन पोलराइड। तो हमारा बेस टू कलेक्टर ये कैपेसिटर लगा हुआ है, इसको लगा देंगे वापसी, ठीक है। और इसको यहाँ पे सप्लाई को टेस्ट करेंगे, पहले इसको लगा देते हैं। दोस्तों पहले क्या हुआ करता था, इनसे जो है वॉइस जो धीमी बनाई जाती थी और उनसे फिर क्या होता था, उसको वॉइस को ज़्यादा हैवी बनाने के लिए लेकिन 12 वोल्ट से चलाने के लिए इसमें आउटपुट में ट्रांसफार्मर इसलिए लगाया जाता था, ठीक है ना। और उसके हिसाब से टर्न गिन गुना के उस हिसाब से डिज़ाइन किया जाता था ट्रांसफार्मर। मैंने इस पर वीडियो बना रखी है। तो अब सेट को ऑन करते हैं। देखिए मैंने प्लग को बोर्ड में लगाया, लेकिन दोस्तों अब यहाँ पे सीरीज़ का बल्ब नहीं ग्लो हुआ। देखिए सीरीज़ का बल्ब ग्लो नहीं हुआ, लेकिन दोस्तों हमारे अभी सेट में वोल्टेज नहीं आई है, मतलब वो नहीं आई है, लाइन नहीं आई है, लेकिन दोस्तों वोल्टेज अब ड्रॉप नहीं हो रही है। अब ये ब्लैक कलर का जो ग्राउंड वायर है ये बॉडी में से टूट चुका है, शायद इसकी वजह से क्या हो सकता है, हमारा जो बॉडी में जो माइनस करंट जाता है, ग्राउंड जीरो पॉइंट जाता है, वो नहीं जा पा रहा है, इस वजह से अभी लाइन नहीं चल रही है। देखिए वायर सभी लग रहे हैं, लेकिन जो ब्लैक वाला ये वायर है ये हमारा बॉडी में से सोल्डिंग हट गई है इसकी, यहाँ से देखिए मैं इसको अभी सोल्ड करूँगा, आपको अभी दिखाएंगे। देखिए दोस्तों, अब जैसे ही मैं मेन जो इसके प्लग है वो बॉडी में, मतलब जहाँ इसके सीरीज बोर्ड है वहाँ लगा रहा हूँ, लेकिन दोस्तों अब कोई भी दिक्कत नहीं आ रही। देखिए अब बल्ब ग्लो नहीं हो रहा, स्विच भी ऑन है। और जैसे देखिए इसकी बॉडी को मैं बॉडी पे टच करता हूँ तार, देखिए लाइन भी आ जा रही है। अब ये देखिए कोई बल्ब भी ग्लो नहीं हो रहा और लाइन भी आ जा रही है। तो तार हट गया। तो दोस्तों अभी मैं कैमरे को रख के पहले इसको तार को लगाता हूँ और आपको पूरा दिखाता हूँ सही तरीके से। ये दोस्तों हमारा जीरो पॉइंट है, जब तक जीरो पॉइंट कनेक्ट नहीं होगा तो कार्ड में तो लाइन आएगी नहीं, क्योंकि दोस्तों जो अठहत्तर जीरो पाँच इसमें लगा हुआ है पैनल चलाने के लिए, उस पर दोस्तों माइनस वोल्टेज और दोस्तों जो प्लस वोल्टेज है वो हमारी प्रेजेंट होनी चाहिए, यानी कि जो हमारे बीच वाला ग्राउंड है, यानी कि माइनस हो जाता है एक तरह से। तो यहाँ पे हमने दोस्तों जो ट्रांसफार्मर का बीच वाला ग्राउंड था वो बॉडी पे ग्राउंड कर दिया है, होल्डिंग कर दिया अच्छे से, ठीक है। जो ग्राउंड होता है बॉडी पे दोस्तों उस पर आयरन थोड़ी देर रोक के रखना होता है, जिससे कि उस पर चारों तरफ गर्माहट बन के अच्छे से गर्म हो के सोल्डर पूरा अच्छे तरह से था के सोल्डिंग अच्छे से हो जाए। अब देखिए दोस्तों तार अच्छी तरह से लग चुका है, ठीक है जी। निगेटिव वाला, ये ग्राउंड वाला, जीरो वाला सही से लगा देता हूँ, जिससे कि आपको दिक्कत ना बने, कस्टमर का किसी का भी उसको दिक्कत ना बने, ठीक है जी। ये देखिए दोस्तों, ठीक है, वायर हमारा कनेक्ट हो गया। अब सेट को ऑन करके देखते हैं फिर से, और इसको सॉन्ग भी प्ले करके देखेंगे, पूरा आपको दिखाएंगे, घबराइए मत, पूरा ट्यूटोरियल देंगे। ये देखिए सेट ऑन किया, ये देखिए डिस्प्ले भी आ गई। और देखिए जैसे इन्हें ब्लूटूथ मोड बोला, जो चेसर लाइट थी मतलब यूवी मीटर की, वो ऊपर होने लगी। मैं आवाज़ आवाज़ देखिए बंद करके चालू करता हूँ, आवाज़ भी बिल्कुल जीरो कर दिए। तो दोबारा से देखिए आवाज़ बढ़ाई। अब देखिए देखते हैं ब्लूटूथ मोड, देखिए अब ये मतलब ऊपर नीचे हो रही है इसकी लाइट जो होती है सही। तो अब दोस्तों एक बार सॉन्ग लगा के इसके अंदर, और हम अभी इसके सॉन्ग भी मतलब आवाज़ वगैरह भी टेस्ट कर लेते हैं कि ये पूरा कम्प्लीटली वर्क कर रहा है नहीं कर रहा है। तो यहाँ पे हमने स्पीकर के वायर लिए और हमने इसे कनेक्ट किया। अब ज़रा सॉन्ग को प्ले करके देख लेते हैं। ये देखिए दोस्तों, ठीक है, सॉन्ग भी प्ले हो रहा है। ये देखिए हमने कनेक्ट कर लिया है ये। ये देखिए दोस्तों, ये देखिए, ये देखिए दोस्तों। तो दोस्तों हमारा सेट बिल्कुल ओके है। इसी तरह से आप स्टेप बाय स्टेप समझिए फॉल्ट को, उस हिसाब से रिपेयर कीजिए। कुछ भी दोस्तों डिफिकल्ट नहीं है, बस उसको आपको समझ में आना चाहिए कि कहाँ से स्टार्टिंग क्या हो रही है। हमने पूरे ट्यूटोरियल हर एक चीज़ की ज़्यादातर बना रखी है, पूरी पूरी कैसे कैसे टेस्ट करनी होती है, कहाँ कहाँ से क्या क्या वोल्टेज टेस्ट करनी होती है। तो I hope मेरे भाई आपको वीडियो अच्छी लगी तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करना दोस्तों, शेयर करना। आज के लिए इतना ही दोस्तों, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। जय हिंद, वंदे मातरम दोस्तों, आपका दिन शुभ हो, आप सभी अच्छे रहें।